दोस्तों, आज की वीडियो में हम The Last Supper जो आपकी पोअम है, इस पोअम के एक्सप्लेनेशन को देखेंगे हम। ये पोअम दोस्तों आपकी कंपोज की गई है Rainer Maria Rilke जी द्वारा। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि ये जो आपका पोअम का नाम है The Last Supper, इसका मतलब क्या होता है। लास्ट का मतलब दोस्तों होता है आखिरी, यानी फाइनल। और जो सपर होता है दोस्तों, ये होता है आपके रात्रि का भोजन, यानी रात में रात में जो हम खाना खाते हैं उसे बोलते हैं। लेकिन जो रात में हम खाना खा रहे हैं उसको हम डिनर भी बोलते हैं। दोस्तों, आप लोगों ने सुना होगा कि रात में जब हम खाना खाते हैं तो उसे हम डिनर बोलते हैं। तो डिनर दोस्तों अलग है और सपर अलग होता है। डिनर का मतलब होता है दोस्तों रात में जब हम सोने जा रहे होते हैं उससे एक घंटा पहले या डेढ़ घंटा पहले हम खाना खाते हैं। लेकिन सपर का मतलब होता है डिनर से पहले खाने वाला भोजन, यानी जो हम इवनिंग इवनिंग के टाइम पर जो हम खाना खाते हैं, खाना मतलब जो हल्का मतलब भोजन खाते लेते हैं, मील लेते हैं, उसे बोलते हैं। जैसे कि हम शाम को कई बार चाय पी लेते हैं या स्नैक्स ले लेते हैं, तो उस हल्के भोजन को, उस लाइट मील को हम कहते हैं सपर, जो कि हम इवनिंग में लेते हैं। तो ये इवनिंग मील होता है दोस्तों। सपर का मतलब क्या है? इवनिंग मील। और लास्ट का मतलब होता है फाइनल। तो द फाइनल इवनिंग मील है इसका मतलब पूरा, मतलब अंतिम भोजन। तो अंतिम भोजन से हमें समझ में आ रहा है कि ये एक आखिरी खाना है किसी लोगों के साथ बैठ के खाया गया, मतलब उसके बाद वो उनके साथ बैठ के खाना नहीं खाएंगे। तो होता ये है दोस्तों, मैं इस पे आने से पहले थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड के बारे में बता दूं आपको कि इसमें होता ये है दोस्तों, जीसस क्राइस्ट हैं हमारे, उन्होंने जो भी उनके डिसाइपल्स हैं, जो उनके फॉलोअर्स हैं, उनको एकत्र एकत्र किया है, इकट्ठा किया है एक जगह पर, और वहाँ पर वो क्या बोलते हैं, इन सभी के साथ क्या कर रहे हैं, शाम का भोजन खा रहे हैं। और खाते हुए क्या कह रहे हैं कि ये मेरा लास्ट सपर है आप लोगों के साथ। ठीक है दोस्तों, तो वो लास्ट सपर ऐसा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि आ, इसके बाद शायद वो अरेस्ट कर लिया जाए। तो यहाँ पर होता ये है दोस्तों कि उनके जो डिसाइपल्स हैं, उन्हीं के जो फॉलोअर्स हैं जीसस जी के, उनमें से एक जिनका नाम है Judas, Jude J U D A S, Judas नाम है जिनका, जो कि इनके ही फॉलोअर्स हैं जीसस का, जीसस जी के। तो अब होता ये है कि वो जूडस को जो रोमन के लोग हैं उन्होंने थर्टी सिल्वर कॉइन्स दिए हैं। और जब उन्होंने थर्टी सिल्वर कॉइन्स इसलिए दिए हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि जो जूडस है वो जीसस को पकड़वाए, मतलब अरेस्ट करा दे रोमन रोमनों के रोमनों से, रोमन के लोगों से। जो रोमन के लोग हैं उन्होंने जूडस को थर्टी सिल्वर कॉइन्स दिए हैं। तो ये चीज़ जो हमारे जीसस जी हैं वो तो वो तो उनको तो सब कुछ ही मालूम है दोस्तों, तो वो सारी चीज़ें वो पहले से उनको पता होता है। तो वो जब लास्ट सपर बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं दोस्तों, उनके साथ खाना खा रहे हैं जीसस जी के साथ, और खाना खाते समय वो कह रहे हैं कि आज ये मेरा आप सभी लोगों के साथ लास्ट भोजन है, फाइनल इवनिंग मील है, इसके बाद हम शायद ना खा सके एक साथ बैठ के। तो वो ऐसा इसलिए बोलते हैं, जब वो ऐसा बोलते हैं तो उन्हीं में से बहुत सारे उनके जो डिसाइपल्स होते हैं, जो उनके फॉलोअर्स होते हैं, वो बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा डर जाते हैं इस बात को सुनकर। तो जब वो डर जाते हैं तो उन्हीं में से एक डिसाइपल जो है वो उनसे जीसस जी से पूछता है कि क्या हुआ, आ, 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 क्या हुआ आ, मास्टर जी या जीसस जी, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, आ, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, क्या आप कहीं पर जा रहे हैं घूमने के लिए बाहर? तो जब वो ऐसा बोलते हैं तो फिर उसके बाद जीसस कहते हैं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आप में से ही कोई एक है जो कि आज मुझे धोखा देने वाला है, यानी मेरे साथ विश्वासघात करने वाला है। तो वहाँ पर दोस्तों बारह लोग लगभग बैठे होते हैं उनके साथ, जीसस जी के साथ खाना खा रहे होते हैं। तो उनमें से एक जो धोखा देने वाला होता है वो ज्यूडस रहता है, और ये चीज़ जो हमारे जीसस जी हैं वो जानते होते हैं। तो अब देखिए दोस्तों, हम आते हैं इसके स्टैंजा पे। तो यहाँ पर यही चीज़ लिखा है, यहाँ पर कुछ वर्ड्स हैं जिसका मैं मीनिंग आपको पहले बता देता हूँ। यहाँ पर एक वर्ड है दोस्तों समंड। समंड का मतलब होता है दोस्तों आ, मतलब असेंब असेंबलेट करना, मतलब आ, बहुत सारे लोगों को एकत्र एकत्र करना, गैदर मतलब इकट्ठा कर लेना एक तरह से, तो उसका मतलब ये है। और यहाँ पर <clears throat> स्कैटर्ड, स्कैटर्स है, स्कैटर्स का मतलब होता है दोस्तों बिखरना। और यहाँ पर फ्राइटेंड है एक वर्ड, इसका मतलब होता है डरना या डरा हुआ। तो आइए दोस्तों इस पोएम के स्टैंजा को देख, देखते हैं। तो दोस्तों इसमें ये बताया जा रहा है, मैं आपको ऐसे ही बता देता हूँ। इसमें ये बताया जा रहा है जब वो बताते हैं जो हमारे जीसस जी हैं कि आज ये लास्ट मतलब सफ़र है आप लोगों के साथ, तो जैसे ही वो ये बात बोलते हैं दोस्तों, जो भी वहाँ पर बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं एक टेबल के पास लास्ट डिनर करने जा रहे होते हैं, तो जैसे ही वो जीसस जी की इस बात को सुनते हैं, इस शब्दों को सुनते हैं, <clears throat> रुकिएगा दोस्तों, <clears throat> तो जैसे ही सुनते हैं दोस्तों, फिर उसके बाद वो लोग सुनते ही इनके ये वर्ड्स को बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं। जितने भी डिसाइपल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। डर जाने का मतलब ये है कि उन्हें मतलब अच्छा नहीं लग, लग रहा होता है, वो ऐसा लगता है कि अब वो हमसे वो दूर हो जाएंगे जीसस और कहीं जा रहे हैं वो, तो बहुत ही ज़्यादा वो फ्राइटेंड हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं।
फिर उसके बाद वो इस तरह से डरते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल भी दिया गया है, like a shot that scatters birds from trees. यहाँ पर ये एग्जाम्पल देकर बताया जा रहा है कि वो इस तरीके से डरते हैं जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों कि जो पेड़ पे अगर कहीं पे भी कोई बंदूक चलती है, कोई गन चलती है कहीं पे, तो जब भी गन चलती है तो आपने देखा होगा कि पेड़ों से जितने भी पक्षी पेड़ों पर बैठे होते हैं या फिर पेड़ों पे छुपे होते हैं तो वो उड़ के उड़ने लगते हैं, उड़ के बाहर आने लगते हैं, भागने लगते हैं, फड़फड़ाने लगते हैं। तो उसी तरीके से क्यों फड़फड़ाने लगते हैं? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। तो उसी तरीके से यहाँ पर वो लोग भी काफ़ी डरे हुए हैं जो उनके डिसाइपल्स हैं, जब उन्होंने इस बात को सुना है। तो अपने जो डर है उसको इन्होंने दिखाया है यहाँ पर एक एग्जांपल लेकर बर्ड्स का। जब गन चलती है उसके साउंड से, गन के साउंड से जो बर्ड्स हैं वो बहुत ज़्यादा फ्राइटेंड हो जाते हैं और स्कैटर करने लगते हैं। और जब स्कैटर करने लगते हैं वही चीज़ यहाँ पर इन्होंने दिखाया है कि कैसे डिसाइपल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर वो ये बताते हैं कि यहाँ पर वो ये बता रहे हैं कि जब वो डर, बहुत ज़्यादा डर जाते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा एक तरह के तरीके से दोस्तों शौक लग गया है दोस्तों। जितने भी वहाँ पर उनके डिसाइपल्स हैं उनको शौक लग गया। शौक इस तरह क्यों लगा है? क्योंकि उनको ऐसा लग रहा है कि अब हमारे जो यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें भी लिखी हैं, एक मिनट मैं बता दूँ उनका meaning. Frightened round the supper table but present, हाँ वही चीज़ है दोस्तों। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर hands draw back from the reaching for the loaves upon this words the fly across to him the flut flutter frightened, वही सब चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ दोस्तों, वही सारी चीज़ें लिखी हैं। तो होता यही है दोस्तों कि जब वो मतलब बहुत ज़्यादा डर जाते हैं तो वहाँ पर वो कोई भी स-, मतलब जब रोटी खा रहे होते हैं, ब्रेड खा रहे होते हैं तो उनका हाथ काँप रहा होता है दोस्तों। और क्या होता है कि कोई भी वर्ड वो बोल नहीं पा रहे होते, वो काँप रहे होते हैं, वो इतना ज़्यादा डर चुके होते हैं। और डर क्यों चुके होते हैं? क्योंकि उनको एक तरह के तरीके से शौक लग चुका होता है कि वो जो उनके जीसस जी हैं वो उनको लूज़ कर देंगे, उन्हें खो देंगे अब। तो इस तरीके से वो यहाँ पर अ, खोने का मतलब खो खोने का डर उनको बहुत ज़्यादा सता रहा है। और साथ में यही होता है कि आखिरी में अ, यही होता है कि वो बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं। और अब क्या है कि यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि जब वो चले जाएंगे, लेकिन यहाँ पर आखिरी में यही बोला जा रहा है कि अगर वो चले भी जाते हैं, ठीक है, तो लेकिन वो हमेशा but he is present every everywhere. तो बस यही कहा जा रहा है उनसे कि <clears throat> डिसाइपल से कि अगर वो उन्हें लूज़ कर भी देते हैं लेकिन फिर भी, लेकिन फिर भी वो उन्हें पालेंगे। क्यों? क्योंकि जो जीसस है वो क्या है, एवरीवेयर है, हर जगह है दोस्तों। तो दोस्तों यही इसका एक्सप्लेनेशन है इस पोएम का। आई होप मैं अच्छे से समझा पाया हूँ। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।